नमस्कार आज मैं कुछ ऐसी दुख वरी थोड़ी सी एक इस्टोरी बताना चाहरा हूँ और मुझे लगता है कि अगर आप समझदार हैं तो समझ जाएंगे पत्थर दिलवाले हैं तो नहीं समझेंगे मैंने कई ऐसे वीडियोज बनाए हैं और बनाने के वावजूद भी लोग फ्रॉड के सिखार हो रहे हैं और गलत रहा पर चल रहे हैं कहते हैं ना कि जब कोई कोई भी इंसान अच्छा काम करता है या अच्छी चीजें बताता है तो वह लोगों को हजम नहीं होते यह करए बरबादी का और जो लोग बरबाद होना चाहते हैं तो सोख्ष होई है मैं तो नि मना कर रहा लेकिन अगर कुछ समझदार इंसान है ना क्योंकि हमें भी इससे लगाओ है संगीत की दुनिया से और हम आपके सामने जूट बोलेंगे या हम आपको बीकूप बनाएंगे तो उपर वाला माफ नहीं करेगा पहली बाद क्योंकि हम उपर वाले पर भरूसा रखते हैं मैंने कई ऐसे वीडियो बनाया और उसमें मैंने कई बार कहा है कि चाहें इस्टूडियो हो चाहें इंस्ट्यूट हो सिर्फ वहाँ पर लोगों से इंकम की जाती है बिजनिस चलाया जाता है और फिर भी लोग वहाँ पर जाते हैं आखिर क्यों यानि वो धिखता है तो भिक मतलब सोरूम बना लो तो भिकने लगा बहुत शर्म की बात है कि आप लोग इस चीज को समझ नहीं रहें मेरे पास ऐसे कई केसे जाते हैं ऐसी कई पीलगाएं आती मेरे पास आज मेरे पास खुद भोनाएं आज भी आया और इसकी पहले भी आ चुके हैं जो लोग खुद क आज आए तो आज आएगा तो आज आएगा तीन साल में जो तुमने पैसा लिया है तो किस लिए लिया है अगर आप किसी एक स्टूडेंट को स्वर्ग्यान नहीं करा सकते तो आपने किस लिए लिया है मैं यह जानना चाहता हूं जो बैसे भी तो यार मेरे को तो बैसे भी लोग गालिया देते लेकिन मुझे उससे नहीं फरक पाड़ता है लेकिन जब तक इस देश में हूँ जब तक यह शरीर है न बैंड बजा दूँगा अगर लूट पाट का धंता चलाओगे तो इमानदाई से कमाईए नो प्रोब्लाम लेकिन अगर किसी को एक बतलब फ्रोड की तरह काम करेंगे किसी को भी लूटना बरबात करना बेकूब बनाना यार आज उससे स्टा लगवारा उसको स्टा नहीं लगना आ रहा है सरगम नहीं उसको आता है बोलता है मुंबई में म क्या सीखा है मैं वहीं तो पूछ रहा हूं और इसके बारे में आप लोगों को कैसे बता सकूँ जो स्वर्ग्यान होता है एक कड़ी सच्चा ही बता रहा हूं अपने वीडियो के माध्यम बाकि बेकूब बनना है तो बनते रहो वो तुम्हारी मर्जी है लेकिन अपनी तर कर रहा होता ना तो इधर मैं पैसे कमा रहा होता मैं ऑफिस में जॉब नहीं करता मैं पैसे कमा रहा होता यहां इतना इंकम कर सकता हूं आज भी लेकिन ऐसा कभी तमन्ना नहीं रखा सोचा है कि लोगों के हित में काम करना है यह शरीर अगर किसी के काम आ जाए तो मेरे लि देख लो आप लोग क्योंकि मेरे पास बिजनिस हम नहीं चलाते हैं अगर आता है मुझे तो नहीं आता तो इतना फालतू भी ज्यान नहीं है कि उल्लू बनाते रहें किसी को भी यह देख लिजिए और अगर आप लोग ऐसे बेकूप बनोगे न तो गड़े में गिर जाओ गे एक चीज़ ध्यान रखना जमीन से जोड़कर चलोगे तबी लाइफ में कुछ सीख पाओगे याद रखना जमीन पर बैठकर सीखोगे तबी कुछ लाइफ में कर पाओगे यह सोरूम में जा जाक बताओ जो में आता है अच्छे से बताओं मैं यह नहीं कहता कि कि मैं बहुत बड़ा गुरु हूं बहुत बड़ा teacher no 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 मैं सब की respect करता हूं लेकिन जो भी माता रानी ने दिया है उसे इमानदारी पूर्वत बताता हूं जो चाही है जूट नहीं बताता जूट बता रहा होता ना तो आज हमारे जो भाई हमारे चैनल पर जुड़े हैं जो हमारे सब्सक्राइबर जो भी हैं मेरे पक्के सब्सक्राइबर हमारे भाई हैं और जिन्होंने मेरे चैनल की सदस्ता लिये कुछ जरूर सोच कर ली होगे और आगे भी लेते रहेंगे, क्योंकि हमने कभी भी किसी का बुरार नहीं सोचा, और ना आगे सोचना चाहते हैं, तो आप सबको ओश्यार रहने की जरूरत है, आप किसी भी अच्छे टीचर से सीखिए, भले उसके घर पे जाके सीखिए, आप स्टार्टिंग अपने अकेले लिखेंगे, तभी आपको समझ में आएगा, जुन्ड में बैटकर अगर आप बहुत सारे भाई होते हैं, उनको नहीं समझ में आता, मैं समझ सकता हूँ इस चीज को, और जिनको चारो तरह बंधेरा हो गया, जब कोई न मिले, तो अपने इस भाई को थोड़ा याद कर ले आप 6 मन्त दीजिये मुझे, 6 मेने में आपको में रिजर्ट दूँगा, लेकिन अगर मेहनत करने वाले हैं तो, बिना मेहनत करने वाले हो टाइम पास करने वालों की जरूरत नहीं है हमारे पास, तो कि हम बिजनेस नहीं चला है कि आपको भी एक्षेप्ट कर लें और 1000 बड़निंग कराने जाते हैं वहां आपको बेकूप बनाते हैं लोग हैं चार अजार 3,002,000-5,005,000 जो भी आपसे पैसा ले लेते हैं उसके बाद में एक एक टर्च पर ददस शिंग्रों को गवाते हैं और आप लोग भश जाते हैं बढ़े ताजो की वात है क्यों जाते है अब तो कम से कम जो भी हमारे चैनल पर कम से कम कोई भी काम करो तो कम से कम इक पर कमेंट कर दो हम आपको राय अच्छी ही देंगे बुरी नहीं आपके भविस्त के लिए और इतना लिंक है अपना इस्टूडियो में कि आप लोगों का काम परफेक्ट तरीके से हो सकता है वीडियो अगर ये जरास अभी अगर आपको लगता है कि ये लोगों तक जानकरी पहुचाना चाहिए तो पहुचार देना भहिया क्योंकि बहुत सारे लोग हैं अच्छी चीजों को कभी नहीं शेयर करती बुरा भी कुछ भी बोलेंगे या बुरा गाना गा देंगे कुछ भी गंदा करेंगे तो इतना शेयर हो जाएगा कि एक रात रात में इस्टार बना देते हो आप लोग कि इजस से सुगुन से हम जो कमा रहा है रोटी खा रहा है वही खाते रहें बस इतना है कि उन लोगों तक ये वीडियो पहुचा देना जिनको जरूरत है इस वीडियो की बाकी आप तो देखी चुके हैं बाकी आप निश्यंद रहिए जो मेरी तरब से टॉपिक आएगा हु और मैं क्या कर सकता हूं वैसे विश्वास नहीं दिला सकता विश्वास कोई सीना फाड़ की नहीं देता विश्वास ना उपर बाला जानता है कि मैं आपके हीट के लिए काम कर रहा हूं या मैं अपने ही हीट के लिए काम कर रहा हूं बाकी आपकी मर्जी की आपको क्या कर ज्यामादा